देख सकते हैं सामने काला नमक का धान, काला नमक का चावल। चावल को पकाने के बाद कुछ इस तरह से बनता है। आप लोग सादा प्रणाम, welcome back my YouTube channel. मैं शैलेश, आप लोग को स्वागत है कोवी व्लॉग में। साथियों, हम आप लोग को लेकर आए हैं आज धान का फसल दिखाने। और धान में एक खास धान है जो कि एकदम पूरी तरह से सुगर फ्री धान है, एकदम काला धान है, उसे काला नमक से लोग जानते हैं। जी दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ये काला नमक का धान है, देख सकते हैं। अभी इसमें दाने पूरी तरह से नहीं पड़े हुए हैं, इसमें दूध है इस धान में। अभी आप लोग देखेंगे पूरी तरह से ये, ये पूरी तरह से दब रहा है। अभी चावल पूरी तरह से इसमें नहीं पड़ा है, लमसम अभी पंद्रह बीस दिन लग जाएगा इसको पकने में, कटने में। देख सकते हैं आप लोग ये काला नमक का धान है। और इस टाइम देखिए ये दूसरा धान है यहाँ पे, आप लोग देख सकते हैं ये किस तरह से धान यहाँ पे है सामने। इसका देख सकते हैं आप लोग धान किस तरह से, और काला नमक का धान आप लोग देख सकते हैं कि पूरी तरह से एकदम काला है। और ये बहुत खुशबूदार होता है चावल, हमने इसका चावल भी खाया है बना के पका के, बहुत खुशबूदार होता है। और ये मार्केट में इसका लमसम प्राइस इस टाइम प्रेजेंट टाइम एक सौ बीस रुपये प्रति के जी है। और इस धान को अगर आप बेचेंगे या तो आप लेंगे तो इस टाइम अभी इसका वैल्यू आठ हज़ार प्रति कुंटल है इसका, यानी अस्सी रुपये प्रति के जी इस टाइम इस धान का वैल्यू है मार्केट में, प्राइस है। साथियों आप लोग देख सकते हैं ये पूरी तरह से सुगर फ्री है। यहाँ पर देख सकते हैं करीब दस से बारह बीस में इस फसल को लगाया गया है। काला नमक को आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे इसका लोग डॉक्टर लोग मना करते हैं कि चावल ना खाएं, परहेज़ करें चावल को, लेकिन सुगर के मरीज़ के लिए ये खास कर है चावल वो लोग खा सकते हैं। इसमें कोई भी नुकसान नहीं होता, सुगर एक भी परसेंट उनको नहीं मिलता। मतलब डॉक्टर लोग भी बोलते हैं अगर चावल आप लोग को खाना है तो भूजा चावल पे दे सकते हैं कि गांव भी है सामने, आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे गांव में भी है, सामने मंदिर भी है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ का। और इसमें पूरे एरिया में सिर्फ यही दस से बारह बीस से में इसको लगाया गया है, आप लोग देख सकते हैं। काला नमक धान कुछ इस तरह का है मेरे साथियों। ये पूरी तरह से सुगर फ्री होता है, नहीं कहता सुगर में आप लोग चावल खा सकते हैं। लोगों को, सभी लोग को मन होता है कि चावल हम खाएं, मीठा तीस मना रहता है, डॉक्टर लोग मना करते हैं। लोग किसी भी तरह से सब्जी बनाएंगे, कुछ भी बनाएंगे बिन चावल के तो किरकिरा हो जाता है, लेकिन अगर आप सुगर के पेशेंट हैं तो आप इसका सेवन कर सकते हैं। मेरे मम्मी को भी सुगर है, हम लमसम दो में पढ़ रहे थे तब मेरी माता जी को सुगर हो गया था, तभी से वो उनका बहुत जिज्ञासा रहता है चावल खाने के लिए, लेकिन फिर भी डॉक्टर लोग मना करते हैं, लेकिन फिर भी चावल खाते हैं। लेकिन हम तो अब उन्हें यही चावल लेके जाते हैं, मार्केट से ख़रीद के खिलाते हैं, सुगर फ्री है। इस बार तो नहीं, अगले सीज़न में हम खुद इसका खेती करेंगे, सुगर फ्री लगाएंगे अपनी मम्मी के लिए, चावल के लिए, क्योंकि हम लोग चावल खाते हैं, वो नहीं खाती। हम अभी यहाँ से ख़रीद के भी ले जाएंगे। हमें यहाँ से पता चला है, हम प्रयागराज में हैं, सिकंदरा गांव में, जहाँ पे इसको लगाया गया है। यहाँ पे आए हैं हम यही देखने के लिए कि यहाँ पे वाकई में काला नमक धान होता है नहीं। देख रहे हैं तो पूरी तरह से काला न, काला ही तरह धान है। हम ले जाएंगे यहाँ से करीब अपनी मम्मी के लिए खिलाने के लिए, सुगर फ्री है इसलिए हम इसको ले जाएंगे। डॉक्टर से हमने भी बात किया, क्योंकि हम अपनी मम्मी को कमल कुमार डॉक्टर के यहाँ से दिखाते हैं, जो कि राजापुर में माने जाने डॉक्टर हैं, डॉक्टर कमल कुमार, स्पेशलिस्ट हैं सुगर हार्ट के वो। तो हम लेके जाएंगे ये यहाँ से, अभी तो पंद्रह बीस दिन बाद यहाँ से लेके जाएंगे अपनी मम्मी के लिए। हम खुद काला नमक अपने यहाँ लगाएंगे। आप लोग देख सकते हैं, आप लोग पूरी तरह से इसको खिला सकते हैं, सुगर फ्री है साथियों। यहाँ पर देख सकते हैं धान कुछ इस तरह से हैं, अलग अलग के धान यहाँ पे लगाए गए। ये भी महीन कटेरी के धान है, आप लोग देख सकते हैं। शायद ये दामनी धान है और इधर काला नमक धान है। आप लोग, हम पूरा वीडियो दिखा रहे हैं काला नमक का, आप लोग देख सकते हैं कि धानें यहाँ की फसलें कुछ इस तरह के हैं। काला नमक का धान कुछ इस तरह का है साथियों, जो कि पूरी तरह से सुगर फ्री है काला नमक। आप कहीं से भी पता कर सकते हैं, यूट्यूब से भी सर्च कर सकते हैं, गूगल से भी सर्च कर सकते हैं। आप लोग काला नमक की पूरी जानकारी मिल जाएगा। ये पूरी तरह से सुगर फ्री है साथियों, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ धान है इस तरह से, आप लोग देख सकते हैं सामने। हम आप लोग को पूरा काला नमक का धान दिखाएं, इसके बारे में बताएं कि कितना उपयोगी है, कितना इसका प्राइस है साथियों। इस टाइम मार्केट में इसका वैल्यू बारह हज़ार प्रति कुंटल धान है। ये एक सौ बीस रुपये प्रति के जी आपको चावल मिलेगा। धान आपको इसको आठ हज़ार कुंटल मिलेगा। बहुत महंगा धान इसका बिकता है मार्केट में साथियों। और इसको आप अगर सेवा भी मतलब इसको लगाएंगे भी तो एक बार इसका बहन ले लेंगे तो किसान भाइयों के लिए दो या तीन बार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बीज को लगा सकते हैं। ऐसे हमें सुनने मिला है साथियों। हम अपने वीडियो किसी साथ समाप्त करते हैं। आप लोग ने मेरा वीडियो देखा, अगर जानकारी अच्छा लगा है तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और कमेंट करके हमें जरूर बताना कि यह वीडियो कैसा लगा। इस फसल को आप जितना जितना हो सके शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए, अपने घर में, गांव में, नात रिश्तेदार में, अपने दोस्तों के साथ इस इस वीडियो शेयर कीजिए। उन लोग भी पता चले सुगर फ्री होता है चावल। काला नमक से लोग उसको जानते हैं, चावल को काला नमक से मार्केट में भी ले सकते हैं। आज के समय में सुगर तो आए दिन सभी को हो जा रहे हैं। पूरे गांव में आप लोग को बहुत सारे पेशेंट मिलेंगे जो सुगर से पीड़ित हैं, उनको सुगर हुआ है। नात रिश्तेदार में, यार दोस्त में आप लोग को बहुत देखने मिलते हैं कि आज के समय में बहुत ज़्यादा सुगर के मरीज़ हो रहे हैं। सभी लोग को इच्छा होता है मीठा खाएं, चावल खाएं, तो वो लोग चावल का इस्तेमाल कर सकते हैं। काला नमक ये चावल है, आप उन लोगों को ये वीडियो माध्यम से दिखा सकते हैं, बता सकते हैं। हम इसका भी आप लोग को चावल भी दिखाते हैं, जो कि हम जहाँ आए हैं चलते हैं वहाँ से आप लोग को इसका चावल दिखाते हैं किस तरह से बनता है, कितना अच्छा लगता है। आइए मेरे साथ वो वीडियो भी देखिए।
जी दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं सामने काला नमक का धान, काला नमक का चावल। चावल को पकाने के बाद कुछ इस तरह से बनता है, आप लोग देखिए। इसकी खुशबू बहुत आ रही है दूर तक साथियों।